जो कई माइने में विशेशग्यों कहते थे कि कई जी ट्वेंटियों में डेक्लिरेशन संभव नहीं हो पाया है क्योंकि अलग-अलग मत होते हैं इस बार जी ट्वेंटि में प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में भारत की अध्यक्षता में दिल्ली डेक्लिरेशन भी 20 देश और अफरिका यूनियन का जो प्रत्निद्रव को इस बार जी ट्वेंटि में प्रवेश करवा दिया है सभी ने मिलकर दिल्ली डेक्लरेशन पर अपनी अमीट चाप छोड़ी है विश्व के सामने जितने भी चुनौतियां है चाहे वो जलवाई उपरिवर्तन हो, चाहे वो मिलिनियन डिवेलप्मेंट गोल्स हो चाहे वो युद की सिती हो, हर चीज़ पर इन बीस और अफरिका यूनियन, सभी देशों ने सर्व समिति के साथ दिल्ली डेक्लरेशन पारित की ये एक अभूत पूर्व सफलता भारत की अध्यक्षता में संभव हो पाई पिछले तीन-चार दिनों से हमारे सभी देशों के शेड़पा एक साथ मिलकर, विचार, विमर्ष, चर्चा, एक ऐसे मसौदे को तैयार करने में वियस्त थे जो सर्व समिति से पारित हो और आज ये एक इतिहास भारत में बन चुकी है दिल्ली डेक्लरेशन अब जी-ट्वेंटी के पूर्ण इतिहास में सम्मिलित हो चुकी है इसके लिए हम प्रधान मंद्री जी को बहुत-बहुत धन्यवाद और शुपकामनाई देना चाहते हैं और उनकी अध्यक्षता में भारत की अध्यक्षता में ये संभव हो पाया ये बहुत बड़ी किर्तिमान है भारत के लिए अब देखो कॉंग्रस की मान सकता है ये देश बनाने वाली पार्टी नहीं रही ये देश को कलंकित करने वाली पार्टी बन देश जब देश का गौरव का समय हो जब नया एक किर्तिमान स्थापित किया जा रहा हो तब इनका काम है केवल अपना लकीर लंबा नहीं घीचना पर दूसरों के लकीर को काटना देश की जनता अब इन्हें भली भांगती जानती है और पूर्ण रूप से इन्हें एक बार नहीं दो बार नहीं बार बार इनको जवाब दे चुकी है और क्या करें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी सीखना नहीं चाते अश्रों के लोग रखर दो बार